हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Study hacks चैनल पे। मैं आशा करता हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी तैयारी में जोरों शोरों से लगे होंगे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी कंप्यूटर की सीरीज चल रही है जिसमें मैं बात करता हूँ computer class की एकदम बेसिक लेवल से, ठीक है। तो हमारी क्लास में आपको क्या मिलता है, बाइलिंगुअल फॉर्म में, ठीक है। हमारी क्लास आपको बाइलिंगुअल फॉर्म में मिलती है, मतलब क्या है कि आपको कंटेंट हिंदी के साथ साथ इंग्लिश फॉर्म में भी मिलती है। साथ ही साथ मैं क्या करता हूँ कि प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन होते हैं उनको वन लाइनर फॉर्म में आपके पीडीएफ से अटैच कर देता हूँ ताकि आपके लिए रिवीजन करना बहुत ही आसान हो जाए, ठीक है। तो अभी तक हमारी बहुत सारी क्लासेस ऑलरेडी हो रखी है, अगर आपने नहीं देखी है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि इस वीडियो के एंड होने के बाद आप प्लेलिस्ट से जाके सारे क्लासेस को चेक करें, क्योंकि बहुत सारी क्लासेस जो होती हैं वो एक दूसरे से क्या होती है, इंटरलिंक्ड होती है, ठीक है। तो जैसा कि आपने थंबनेल से देख लिया होगा कि आज हम बात करने वाले हैं Computer Network की, ठीक है। तो आज की क्लास होने वाली Computer networking पे और आज होने वाला है इसका part-1. पार्ट टू हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं अपने क्लास को और जानते हैं कि क्या कुछ खास रहने वाला है हमारे क्लास में। तो क्लास को शुरू करने से पहले सबसे पहले जान लेते हैं टेबल ऑफ कंटेंट के बारे में, मतलब कि आज हम क्या-क्या डिस्कस करेंगे उसका एक छोटा सा ओवरव्यू देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे इंटरनेट के बारे में कि इंटरनेट क्या होता है, ठीक है। फिर बात करेंगे डेटा कम्युनिकेशन में कि डेटा कम्युनिकेशन कैसे होता है, ठीक है। बात, फिर बात कर लेंगे कि कंपोनेंट कौन-कौन से यूज होते हैं डेटा कम्युनिकेशन में। उसके बाद हम लोग बात करेंगे Computer Network की, कौन-कौन से Computer Network होते हैं, जैसे LAN, WAN, WAN हो गया, ठीक है। तो सारी चीजें हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। उसके बाद बात कर लेंगे टाइप्स ऑफ डेटा कम्युनिकेशन की, डेटा कम्युनिकेशन के कौन-कौन से टाइप्स होते हैं, ठीक है। जैसे सिंप्लेक्स क्या होता है, हाफ डुप्लेक्स क्या होता है, फुल डुप्लेक्स क्या होता है, ठीक है। सारी बातें हम करेंगे टाइप्स ऑफ डेटा कम्युनिकेशन में। उसके बाद होगा हमारा क्वेश्चन एंड आंसर का सेशन, ठीक है, जिसमें आपको हर क्वेश्चन के लिए चार ऑप्शन मिलेंगे और दस सेकेंड टाइम मिलेगा आपको। उसी बीच में आपको क्या करना पड़ेगा, क्वेश्चन का सही सही आंसर करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं अपने क्लास को और जानते हैं कि इंटरनेट होता है। तो इंटरनेट एक प्राइवेट नेटवर्क होता है जो कि एक ऑर्गेनाइजेशन क्रिएट कर सकता है या फिर एक ऑफिस क्रिएट कर सकता है, ठीक है। तो इसका फायदा ये है कि आपका डेटा सिक्योर होता है क्योंकि वो एक ऑर्गेनाइजेशन के विदिन होता है और ऑर्गेनाइजेशन के जो स्टाफ होते हैं वही सिर्फ उसको एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका यूज किया जाता है कि एक कनेक्टिविटी बनाए अपने ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, ठीक है। तो एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर बहुत सारे कंप्यूटर सिस्टम हो गए जिनके बीच में कनेक्टिविटी किसके माध्यम से बनाते हैं, तो इंटरनेट के माध्यम से बनाते हैं, क्योंकि ये सिक्योर होता है कि आपका डेटा ब्रीच ना हो पाएगा, ठीक है। अगर आप इंटरनेट से कनेक्ट होते हैं तो क्या होता है कि आपके डेटा ब्रीच हो जाते हैं, ठीक है। कोई हैकर अटैक करके डेटा को ब्रीच कर लेता है। लेकिन आपने प्राइवेट नेटवर्क बना लिया इंटरनेट के माध्यम से तो आपका डेटा कहीं भी नेटवर्क से कनेक्ट ही नहीं होगा, इंटरनेट से कनेक्ट ही नहीं होगा, तो कोई अनजान व्यक्ति जब तक आपके ऑफिस में ना आए तब तक आपके नेटवर्क को हैक नहीं कर सकता।
ठीक है। और आप उसके मदद से क्या कर सकते हो, अपने Data को सेंड कर सकते हो, ठीक है। जैसे मैसेंजर वगैरह होता है इंटरनेट पे कर सकते हो, तो वैसे भी आप इंटरनेट कनेक्ट करके भी आपस में मैसेज मैसेज कर सकते हो, ठीक है। तो आई होप आपको चीज़ें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है Data कम्युनिकेशन, ठीक है। तो कम्युनिकेशन कब होगा, जब Data क्या होगा, एक्सचेंज होगा दो और दो से ज्यादा डिवाइस के बीच, ठीक है। तो वही exchange of data between two or more devices is known as data communication, ठीक है। तो Data कम्युनिकेशन के चार कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, ठीक है। It depends on four characteristics. अगर अच्छा Data कम्युनिकेट करना है, ठीक है, तो उसके लिए चार कैरेक्टरिस्टिक होने चाहिए कोई भी Data को कम्युनिकेट करने के लिए। सबसे पहला होना चाहिए कि डिलीवरी, मतलब क्या है कि डिलीवरी होना चाहिए एकदम करेक्ट डेस्टिनेशन पे। आप जो Data भेज रहे हो वो एकदम करेक्ट डेस्टिनेशन पे जाए। फॉर एग्जाम्पल कि मान लो कि आप अपने फ्रेंड को कोई इंफॉर्मेशन भेज रहे हो, कोई Data फॉर भेज रहे हो जो कि एकदम प्राइवेट है, सेंसिटिव है, और क्या हो कि डेस्टिनेशन आपके फ्रेंड के पास ना जाके आपकी गर्लफ्रेंड के पास पहुंच जाए, तो क्या होगा, आपका ब्रेकअप हो जाएगा। तो आप क्या चाहते हो कि डेस्टिनेशन एकदम करेक्ट, ठीक है, हम जिसको Data भेजे उसके पास ही जाए। नेक्स्ट है एक्यूरेसी, मतलब क्या है कि जो भी Data जाए वो एकदम एक्यूरेट जाए। ऐसा नहीं कि आपने कुछ Data भेजा और रिसीवर के पास कुछ और Data चला जाए। जैसे कि आपने गर्लफ्रेंड को हाई लिखा, हाई क्यूटी लिखा और एक्यूरेट फॉर्म में न जाके सामने वाले को हाई क्यूटी के जगह कुछ और चला गया, फिर क्या होगा, आपका ब्रेकअप हो सकता है। तो आप क्या चाहते हो कि मेरा Data एकदम करेक्ट फॉर्म में जाए, एक्यूरेट हो जाए, ठीक है, जो मैं टाइप कर रहा हूँ वही Data जाए। नेक्स्ट है टाइमलीनेस, मतलब क्या है कि आपका Data टाइम पे डिलीवर होना चाहिए, टाइमली मैनर पे होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने अभी Data कुछ भेजा और वो दो दिन बाद जा रहा है या दो घंटे बाद जा रहा है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल कि आप अपनी गर्लफ्रेंड आपकी आपसे गुस्सा थी, आपने अभी सॉरी मैसेज भेजा और सॉरी आज न जाके दो दिन बाद उसको डिलीवर हो रहा है, तो फिर तो आपका ब्रेकअप होना तय है। तो आप क्या चाहते हो कि टाइमलीनेस हो, मतलब क्या हो कि आप जब मैसेज भेजो उसी समय फटाक से आपका मैसेज सामने वाले के पास पहुंच जाए, ठीक है। नेक्स्ट है jitter. Jitter refers the variation in packet arrival time, ठीक है। कभी कभी ऐसा होता है कि आप कोई Data भेजते हो, वो बहुत सारे पार्ट में होता है, सीक्वेंस में होता है, तो अराइवल जो हो Data का वो एकदम सही सीक्वेंस में हो। जीटर इस बात का ख्याल रखता है। ऐसा नहीं हो कि आप पहले part-1 भेजे थे, फिर आपने पार्ट टू भेजा, फिर थ्री भेजा और फोर भेजा, और सामने वाले के पास सबसे पहले पार्ट फोर पहुंच गया, फिर टू पहुंच रहा है, फिर वन पहुंच रहा है, फिर थ्री पहुंच रहा है, तो Data का कोई क्या होगा, मोल ही नहीं होगा, Data एकदम करप्ट हो जाएगा। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट है डेटा कम्युनिकेशन सर्किट, ठीक है। आप सिंप्लीफाइड ब्लॉक डायग्राम देख पा रहे होंगे डेटा कम्युनिकेशन नेटवर्क का। क्या होता है, एक सोर्स होता है, सोर्स, सोर्स किससे कनेक्ट होता है, तो ट्रांसमीटर से कनेक्ट होता है। ट्रांसमीटर क्या करता है, ट्रांसमिशन मीडियम को डेटा प्रोवाइड कर देता है। तो ट्रांसमिशन मीडियम क्या करता है, सोर्स से डेटा लेके रिसीव किसके पास पहुंचाता है, डेस्टिनेशन के पास पहुंचाता है। वहां क्या होता है, एक रिसीवर होता है जो कि डेटा को क्या करता है, रिसीव करता है और डेस्टिनेशन पे जाके उसको छोड़ देता है, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात कर लें। नेक्स्ट है component use in data communication, data संचार में उपयोग किए जाने वाला घटक। आप अगर दो सिस्टम के बीच में डेटा को कम्युनिकेट करना चाहते हो तो उसके लिए कुछ कंपोनेंट की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो क्या क्या है, सबसे पहले है सेंडर और रिसीवर, ठीक है। तो एक सेंडर होना चाहिए कि जो डेटा भेजे और एक रिसीवर होना चाहिए जो डेटा को क्या करे, रिसीव करे, ठीक है। अगर ना कोई सेंडर होगा ना कोई रिसीवर होगा तो उनके बीच में क्या होगा, कम्युनिकेशन होगा ही नहीं, ठीक है। और उन दोनों को कनेक्टिविटी बनाने के लिए क्या होना चाहिए, एक ट्रांसमिशन मीडियम होना चाहिए, ठीक है। तो आपके पास सेंडर भी हो गया, रिसीवर भी हो गया, एक ट्रांसमिशन मीडियम भी हो गया, लेकिन आप जो डेटा भेज रहे हो उसको क्या करना चाहिए, एक नियंत्रक भी होना चाहिए कि जो आपके डेटा को क्या करे, मैनेज करे, ठीक है, उस पर निगरानी रखे। तो उसके लिए क्या बना दिया आपने, प्रोटोकॉल्स बना दिया, ठीक है। आपके जो मैसेज है उसका प्रोटोकॉल भी होगा, तो क्या होगा, मैसेज एंड प्रोटोकॉल्स, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट है सिग्नल। तो आपके पास सेंडर था, रिसीवर था, एक ट्रांसमिशन मीडियम भी था, लेकिन आप डेटा को भेजोगे किस फॉर्म में, ठीक है, किस चीज से भेजोगे, तो कैसे भेजोगे आप अपने डेटा को। To be transmitted data must be transform in electromagnetic signal, ठीक है। तो आप सिग्नल के माध्यम से अपने डेटा को एक जगह से दूसरे जगह क्या करोगे, भेजोगे, ठीक है। तो सिग्नल क्या हो सकता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक भी हो सकता है, ठीक है, सिंपल जो आप सिग्नल भेजते हो वो भी हो सकता है, ठीक है। और जो डेटा भेजते हैं हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नल या कोई भी सिग्नल के माध्यम से, तो वो क्या हो सकता है, आपका डेटा क्या हो सकता है, एनालॉग फॉर्म भी हो सकता है और डिजिटल में भी हो सकता है, ठीक है। तो एनालॉग रेफर करता है इंफॉर्मेशन दैट इज कंटिन्यूअस, ठीक है, ऐसा इंफॉर्मेशन जो कंटिन्यूअस हो, जैसे ह्यूमन वॉइस, एनालॉग क्लॉक, तो ये सब क्या होता है, कंटिन्यूअस फॉर्म में होता है। Digital data refers to information that has discrete state, ठीक है। तो डिजिटल डेटा वो इंफॉर्मेशन होता है जो क्या होता है, डिस्क्रीट फॉर्म में होता है। जैसे आपने डिजिटल क्लॉक देखा होगा, कंप्यूटर हो गया, तो ये सब क्या होता है, डिजिटल डेटा पे वर्क करता है। तो ये क्या होता है, डिस्क्रीट फॉर्म में होता है, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट है Computer Network. ठीक है, तो Computer Network क्या करता है, allow computer to exchange data, information and share resources. Connection between computer are establish using either cable media और वायरलेस मीडिया। ठीक है, तो Computer Network कैसे क्रिएट करते हो, तो आप क्या करते हो, दो या दो से अधिक कंप्यूटर को एक साथ कनेक्ट करते हो। किस माध्यम से, या तो आप केबल के माध्यम से कनेक्ट कर लेते हो या वायरलेसली कनेक्ट कर लेते हो। ठीक है, तो आप नेटवर्क फॉर्म क्यों करते हो, ताकि आप क्या कर सको, अपने Data को एक्सचेंज कर सको, इंफॉर्मेशन को एक्सचेंज कर सको, या फिर कोई रिसोर्स होगा उसको भी आप एक दूसरे के साथ क्या कर सकते हो, एक्सचेंज कर सकते हो। ठीक है, आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो नेक्स्ट बात करते हैं। आ, आप देख पा रहे होंगे कि ये क्या है, स्मॉल ऑफिस होम ऑफिस क्या है, नेटवर्क है कि इंटरनेट से कनेक्टिविटी बनाया राउटर पे, राउटर से कनेक्टिविटी है स्विच पे। स्विच क्या कर रहा है कि डायरेक्ट जो भी चीज होती है जो LAN केबल से कनेक्ट है उनको LAN केबल से कनेक्ट कर दिया है। ठीक है, और एक वायरलेस एक्सेस पॉइंट को भी LAN केबल से कनेक्ट कर लिया है। आप वाईफाई के माध्यम से भी अपने लैपटॉप को क्या कर सकते हो, कनेक्ट कर सकते हो। तो क्या है, एक सिंपल कनेक्टिविटी है, एक नेटवर्क है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है types of network. नेटवर्क के कितने प्रकार होते हैं, तो मेनली तीन प्रकार के नेटवर्क होते हैं। कौन कौन से, तो LAN, MAN, WAN. Local area network, metropolitan area network और वाइड एरिया नेटवर्क। ठीक है, आइए इनको डिस्कस करते हैं डिटेल में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं LAN की, लोकल एरिया नेटवर्क की। ठीक है, तो LAN is a group of computer and devices which are connected in a limited area such as school, home and office building. Ethernet, bus network are the most common example of LAN. ठीक है, तो LAN जैसा कि नाम से ही कि लोकल एरिया नेटवर्क, मतलब क्या होगा, एक लोकल छोटे से जगह पे ही कनेक्टिविटी बनाएगा। ठीक है, जैसा कि आपके स्कूल के अंदर जो भी कनेक्टिविटी होगी, आपके सारे सिस्टम से जितने भी सिस्टम होंगे सबके बीच में क्या होगा, कनेक्टिविटी बना होगा। तो किस माध्यम से, तो लोकल एरिया नेटवर्क के माध्यम से। ठीक है, तो वो लोकली हो गया। ठीक है, लोकल में अगर आप अपना नेटवर्क कनेक्टिविटी बनाते हो तो उसको बोलते हैं LAN. ठीक है, जैसा कि आपने देखा होगा बस नेटवर्क। ठीक है, मतलब क्या है कि एक नेटवर्क प्रोवाइडर होगा, उसी से बहुत सारे सिस्टम क्या होंगे, लोकली कनेक्ट होंगे। ठीक है, तो इसी को बोलते हैं LAN. ठीक है, आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है MAN. MAN मतलब होता है metropolitan area network. MAN is consisting of network across an entire city. The size of the metropolitan area network is larger than LAN and smaller than WAN, but cover the larger area of the city. Example, cable TV is an example of MAN. ठीक है, तो MAN क्या होता है, एक नेटवर्क क्रिएट होता है आपके इंटायर सिटी में। ठीक है, जैसे कि आपके बिल्डिंग के अंदर जो भी कनेक्टिविटी बनी हो थी एक नेटवर्क से, तो उसको हमने LAN कहा, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे LAN होंगे जो एक दूसरे से कनेक्ट होंगे एक शहर के बीच में, तो एक या एक से अधिक LAN कनेक्ट होंगे तो क्या बनाएगा, MAN बनाएगा, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क बनाएगा, ठीक है। तो मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क क्या होगा, एक सिटी में होगा। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि मान लो कि एक गवर्नमेंट बिल्डिंग है तो उसके अंदर भी तो छोटा सा LAN होगा, सारे सिस्टम एक दूसरे से कनेक्ट होंगे, ठीक है। आपके बिल्डिंग के अंदर भी एक LAN होगा, हेडक्वार्टर होगा, कोई वहां भी होगा, और सारे LAN एक जगह कनेक्ट होंगे तो उसको क्या बोलेंगे, MAN बोलेंगे, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, ठीक है। तो ये एक पूरे इंटायर सिटी को कनेक्ट करेगा, ठीक है। जैसा कि आपने केबल टीवी देखा होगा कि एक शहर का अलग-अलग केबल टीवी प्रोवाइडर होता है, तो वो क्या करता है, सारे शहर के अंदर अपनी कनेक्टिविटी बनाता है, ठीक है। तो आप उसको क्या बोल सकते हो, MAN बोल सकते हो, ठीक। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है वाइड एरिया नेटवर्क, ठीक है। तो जैसे बताया कि MAN क्या था कि छोटे-छोटे LAN का कनेक्टिविटी था, ठीक है। तो WAN क्या होगा, बहुत सारे MAN का कनेक्टिविटी होगा, ठीक है। तो बहुत सारे मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क एक दूसरे से क्या होंगे, कनेक्ट होंगे, तो क्या फॉर्म करेगा, वाइड एरिया नेटवर्क, ठीक है। तो WAN कनेक्टिविटी क्या हो सकता है, एक कंट्री के अंदर भी हो सकता है, ठीक है, एक कंटिनेंट के बीच में भी हो सकता है, या फिर पूरे वर्ल्ड के बीच में भी हो सकता है। इसका जो बेस्ट एग्जाम्पल है वो है इंटरनेट, ठीक है। तो इंटरनेट क्या है, वाइड एरिया नेटवर्क है। I hope आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है PAN, पर्सनल एरिया नेटवर्क, ठीक है। तो ऐसा होता है कि आप अपने लैपटॉप से हॉटस्पॉट ऑन किया और हॉटस्पॉट ऑन किया और ब्लूटूथ ऑन किया और बहुत सारी चीजें को क्या कर दिया, कनेक्ट करके एक कनेक्टिविटी बना दिया, तो उसी को बोलते हैं पर्सनल एरिया नेटवर्क, ठीक है। तो इसका रेंज क्या होता है, 10 से 30 मीटर तक ही होता है, इससे ज्यादा रेंज पे आप काम नहीं कर सकते हो, क्योंकि इससे ज्यादा रेंज पे आप, ना आपका वाईफाई काम करेगा ना आपका ब्लूटूथ काम करेगा, ठीक है। तो आप देख पा रहे होंगे PAN पर्सनल एरिया नेटवर्क की आपने क्या किया, अपने लैपटॉप से क्या कर लिया, हेडफोन को कनेक्ट कर लिया, मोबाइल फोन को कर लिया, स्मार्टफोन को कर लिया, प्रिंटर, माउस या फिर दूसरे सिस्टम को कनेक्ट करके एक अपना खुद का नेटवर्क बना लिया, पर्सनल नेटवर्क बना लिया, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं personal area network. I hope आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, तो आगे बढ़ते। नेक्स्ट है कैन, कैंपस एरिया नेटवर्क, ठीक है। CAN network helps to link couple of LANs with small geographical space such as school, university, campuses and corporate building, ठीक है। तो एक कैंपस के अंदर आप कैसे कनेक्टिविटी बना सकते हो, तो क्या कर सकते हो, सेवरल LANs को कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो जैसा कि मान लो कि आपका एक कैंपस है, कॉलेज का कैंपस है, ठीक है, तो उसके अंदर एक एकेडमिक बिल्डिंग भी होगा, लेबोरेटरी भी होगा, ठीक है, और हॉस्टल भी होगा, और क्या होगा, लाइब्रेरी भी होगा। तो लाइब्रेरी के अंदर अलग एक कनेक्टिविटी होगी तो उसको LAN बोलेंगे, ठीक है। आपके हॉस्टल के अंदर एक LAN होगा, ठीक है, आपके कॉलेज बिल्डिंग के अंदर एक LAN होगा, ठीक है। अगर उन सारे LAN को एक जगह कनेक्ट कर दे एक नेटवर्क प्रोवाइडर से, ठीक है, और विद इन किसके, तो कैंपस के, तो उसको क्या बोलेंगे, कैंपस एरिया नेटवर्क बोलेंगे, ठीक। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है सैन। सैन क्या होता है, स्टोरेज एरिया नेटवर्क, ठीक है। SAN is a specialized high speed network that provide block level network access to storage, ठीक। तो सैन ऐसे समझो कि आपने क्या किया कि आपके पास क्या था, बहुत सारे आपने स्टोरेज डिवाइस को कलेक्ट किया और उसका क्या बना दिया, एक स्टोर हाउस बना दिया, ठीक है, स्टोरेज हाउस बना दिया। और वहां से आपने क्या किया कि लोकली सबको स्टोरेज प्रोवाइड कर दिया, ठीक है, और सबको एक कनेक्टिविटी दे दिया, ठीक है। जैसे कि आपके सिस्टम में स्टोरेज फिक्स होता है, मान लो कि दो जीबी था, सौ जीबी था, ठीक है, आपके मोबाइल में मान लो कि एक सौ अट्ठाईस जीबी है, लेकिन आप चाहते हो कि मैं अपने Data को और भी वाइड Data को कलेक्ट करके रख सकता हूँ, ठीक है, मैं और भी Data चाहता हूँ कि मैं और भी स्टोरेज में अपने Data को क्या कर सकता हूँ, स्टोर करता हूँ, ठीक है। तो आप लोकली क्या करते हो कि स्टोरेज बाई करते हो, जैसे कि आप क्लाउड वगैरह पे स्टोरेज बाई करते हो, ठीक है। तो क्या बनाता है वो भी आपका एक स्टोरेज एरिया नेटवर्क क्रिएट करता है, क्योंकि सिर्फ आप ही नहीं वो स्टोरेज लेते हो, बहुत सारे लोग जो होते हैं वो स्टोरेज को क्या करते हैं, परचेज करते हैं। तो सारा स्टोरेज का एक क्या बना होता है, नेटवर्क बना होता है, तो उसी को बोलते हैं storage area network. I hope आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है वीपीएन। वीपीएन क्या है, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क, ठीक है। तो ये एक प्राइवेट नेटवर्क है, ठीक है, जिसकी कनेक्टिविटी आप क्या करते हो, इंटरनेट से करते हो, ठीक है। तो आपका सिस्टम इंटरनेट से कनेक्ट है, लेकिन आप चाहते हो कि अपने सिस्टम को और भी सिक्योर कर पाए, ठीक है, तो इसके लिए आप क्या करते हो, वर्चुअली अपना एक नेटवर्क क्रिएट करते हो, ठीक है, जिसको बोलते हैं वीपीएन, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क, ठीक है। तो ये क्या करता है, आपके क्या करता है, सिस्टम को और भी सिक्योर बना देता है, आपके नेटवर्क को और भी सिक्योर बना देता है, ताकि कोई भी हैकर हो या स्नूपर्स हो वो आपके Data पे अटैक ना कर पाए, ठीक है। मतलब क्या है कि आप पब्लिक नेटवर्क पब्लिक नेटवर्क से जुड़ के अपना एक क्या करते हो, प्राइवेट नेटवर्क क्रिएट कर लेते हो, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है टाइप ऑफ कनेक्शन, ठीक है। कनेक्शन के कितने प्रकार, कौन कौन से टाइप होते हैं। तो एक होता है पॉइंट टू पॉइंट कनेक्शन, मतलब क्या है, डायरेक्ट कनेक्टिविटी, एक वायर लिया, एक सिस्टम को दूसरे सिस्टम से क्या कर दिया, कनेक्ट कर दिया, तो ये क्या हो गया, पॉइंट टू पॉइंट कनेक्ट हो गया।
एक होता है multi point connection in which more than two device share a link, ठीक है। एक ही लिंक एक से दो से अधिक डिवाइस में क्या होता है, शेयर होता है। जैसे कि मान लो कि ये एक मेन फ्रेम हो, होगा, उससे बहुत सारे कंप्यूटर क्या होंगे, कनेक्ट होंगे। जैसे यहाँ पे सिस्टम वन, सिस्टम टू, सिस्टम थ्री, बहुत सारे सिस्टम एक ही क्या है, डिवाइस से लिंक है, तो इसको क्या बोलेंगे, मल्टी पॉइंट कनेक्शन, ठीक। और एक से सिर्फ एक ही सिस्टम कनेक्ट होगा तो उसको बोलेंगे पॉइंट टू पॉइंट कनेक्शन। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है टाइप्स ऑफ डेटा कम्युनिकेशन, ठीक है, कि डेटा कम्युनिकेशन के कौन-कौन से टाइप्स होते हैं। सबसे पहला है सिंप्लेक्स कम्युनिकेशन। तो सिंप्लेक्स कम्युनिकेशन क्या है, वन वे कम्युनिकेशन है, आप बोल सकते हैं यूनिडायरेक्शनल कम्युनिकेशन है। मतलब क्या है कि सिर्फ एक ही वे में जा सकता है, ठीक है। जो सेंडर होगा वो सिर्फ डेटा को क्या कर सकता है, सेंड कर सकता है। वन वे और unidirectional communication between two device in which one device is sender and another is receiver, ठीक है। Data send through a keyboard to speaker, जैसा कि आप कीबोर्ड से कोई डेटा सेंड करते हो तो क्या होता है, यूनिडायरेक्शनल होता है। आप कीबोर्ड से जो टाइप करते हो, मान लो कि आपने एम को प्रेस किया तो आपके स्क्रीन पे एम चला जाता है, आपके कंप्यूटर के अंदर एम चला जाता है डेटा, आपका कंप्यूटर आपके कीबोर्ड में डेटा ट्रांसफर नहीं करता। मतलब क्या है, ये यूनिडायरेक्शनल है, एक सेंडर होगा और एक क्या होगा, रिसीवर होगा। सेंडर हमेशा डेटा को सेंड करेगा और रिसीवर हमेशा डेटा को रिसीव करेगा। तो ये क्या है, सिंप्लेक्स कम्युनिकेशन। चलिए नेक्स्ट बात कर लें। नेक्स्ट है हाफ डुप्लेक्स कम्युनिकेशन। मतलब क्या है, है तो टू वे कम्युनिकेशन, ठीक है, बाई बाई डायरेक्शनल कम्युनिकेशन है, लेकिन क्या होता है कि एक बार में एक ही क्या कर सकता है, डेटा को सेंड कर सकता है, दूसरा क्या कर सकता है, रिसीव कर सकता है, ठीक। जैसा कि आपने देखा होगा क्या, तो आपने वॉकी टाकी देखा होगा, तो क्या होता है कि अगर आप एक तरफ से बोल रहे हो, ठीक है, तो उस समय आप बोलते हो तो सामने वाले को सुनना पड़ता है, जब सामने वाला बोलता है तो आपको सुनना पड़ता है, ठीक है। तो यही होता है half duplex communication. Two way और bi directional communication in which two which both the device can send and receive data और control signal in both direction but not at the same, ठीक है। तो एक ही टाइम पे आप दोनों, ऐसा नहीं होता कि एक ही टाइम पे दोनों बोल पाओगे, ठीक है। तो आप बोलोगे तो सामने वाला सुनेगा, जब सामने वाला बोलेगा तो आप सुनोगे, ठीक है। तो कम्युनिकेशन तो टू वे है, लेकिन एक समय पे आप दोनों काम नहीं कर सकते, ठीक है। तो इसलिए इसको बोलते हैं हाफ डुप्लेक्स कम्युनिकेशन। नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन। तो ये टू वे और बाई डायरेक्शनल कम्युनिकेशन होता है, जिसमें क्या कर सकते हो आप, डेटा को ट्रांसमिट भी कर सकते हो और रिसीव भी कर सकते हो साइमल्टेनियसली। मतलब क्या है, एक ही समय में आप डेटा को भेज भी सकते हो और सामने वाले से डेटा रिसीव भी कर सकते हो। जैसा कि आप दो सिस्टम को, कंप्यूटर को कनेक्ट कर लो, ठीक है, तब क्या कर सकते हो, डेटा को सेंड भी कर लेते हो और डेटा को क्या कर लेते हो, रिसीव भी कर लेते हो, अगर आप फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन से कनेक्ट होंगे तो।
चलिए नेक्स्ट बात करें। नेक्स्ट है वी ओ आई पी। क्या होता है? Communication methodology design to deliver both voice and multimedia communication over internet protocol. तो वी ओ आई पी का फुल फॉर्म होता है वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल, ठीक है। तो जो भी आप वॉइस होता है या कोई मीडिया होता है आप इंटरनेट के माध्यम से भेजते हो, उसी को बोलते हैं वी ओ आई पी, जो कम्युनिकेशन करते हो। तो जैसा कि आपके पास स्मार्टफोन जब आया होगा, ठीक है, ठीक है, जब फोर जी नहीं था, जब थ्री जी था, तो जैसे व्हाट्सएप हो गया, स्काइप हो गया, तो आप क्या करते थे, इंटरनेट के माध्यम से आप अपने Data को, जैसे वॉइस हो गया, ठीक है, कोई मल्टीमीडिया हो गया या कोई भी मल्टीमीडिया होता था Data, उसको आप ट्रांसफर करते तो किसके माध्यम से, इंटरनेट के माध्यम से, तो इसी को बोलते थे वी ओ आई पी, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आया आप जिसको फोर जी बोलते हो, फोर्थ इवोल्यूशन में क्या आया, वोल्ट ई, मतलब क्या है, वी ओ एल टी ई, मतलब voice over long term evolution, ठीक है, ये होता है इसका full form. Is a standard for high speed wireless communication for mobile phone including IoT and wearable. तो वोल्ट आने से क्या हो गया, वी ओ एल टी ई आने के बाद क्या हुआ कि आप डायरेक्ट अपने Data को सेंड कर सकते हो। अगर आप नेटवर्क से कनेक्ट नहीं हो, आप इंटरनेट से कनेक्ट नहीं हो, फिर भी आप वीडियो कॉल कर लेते हो, ठीक है। वोल्ट इनेबल्ड आजकल के फोन आते हैं तो आप डायरेक्ट क्या कर लेते हो, वीडियो कॉल कर लेते हो, या फिर कोई भी आपको Data भेजना हो तो आप जीएसएम नेटवर्क से ही Data को भेज लेते हो डायरेक्ट, ठीक है। आप इंटरनेट से कनेक्ट नहीं भी हो गए फिर भी आपका वीडियो कॉल हो जाता है। तो किसके माध्यम से होता है, तो वी ओ एल टी ई के माध्यम, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन आंसर का सेशन, ठीक है। तो आज का पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि dash is the transmission of data between two और more computer over communication link, ठीक है। डैश संचार लिंक पर दो या दो से अधिक कंप्यूटरों के बीच Data का प्रसारण है। क्या है, communication, networking, data communication, data networking, ठीक है। फटाक से आंसर करना, मैंने आपको शुरू में ही बताया था। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो क्या कहते हैं उसको, Data कम्युनिकेशन, ठीक है। तो Data कम्युनिकेशन क्या होता है, ट्रांसमिशन होता है Data का दो या दो से अधिक कंप्यूटर के बीच में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है communication channel having dash types, ठीक है। मतलब क्या है, संचार चैनल के कितने प्रकार होते हैं, ठीक है। आपके ऑप्शन है एक, दो, तीन, छह। फटाक से आंसर करना, मैंने आपको बताया कितने टाइप के होते हैं।
तो इसी के साथ टाइम ऑफ हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो कितने प्रकार होते हैं? तीन प्रकार, ठीक है, मैंने बताया ही था, सिंप्लेक्स, हाफ डुप्लेक्स और फुल डुप्लेक्स। चलिए नेक्स्ट है, in simplex channel flow of data is. Simplex channel में Data का प्रवाह होता है always in one direction, always in both direction, in both direction but once at a time, all of the above. ठीक है, फटाक से आंसर करना, सिंप्लेक्स चैनल है तो क्या होगा। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया। तो सिंप्लेक्स है तो एक ही डायरेक्शन में Data ट्रांसफर होगा, मतलब सेंडर हमेशा सेंड करेगा और रिसीवर हमेशा रिसीव करेगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है, a dash is composed of several computer connected together to share resource and data. Dash संसाधनों और Data को साझा करने के लिए एक साथ जुड़े कई कंप्यूटरों से बना है, उसको क्या कहते हैं? इंटरनेट, नेटवर्क, बैकबोन, हाइपरलिंक। ठीक, तो बहुत सारे कंप्यूटर को कनेक्ट करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं कि हम Data अपना भेज पाए। ठीक है, तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही सही आंसर कर दिया होगा। तो क्या बनाते हैं हम लोग? एक नेटवर्क क्रिएट करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है, which of the following terms is associated with network. निम्नलिखित में से कौन सा शब्द नेटवर्क से संबंधित है? ठीक है, चार ऑप्शन है, M S Excel, mouse, word, connectivity. आज का इजी पीजी क्वेश्चन है, फटाक से आंसर करना। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया हो। तो क्या होता है? कनेक्टिविटी। ठीक है, यही टर्म रिलेटेड है किससे? नेटवर्क से। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है, LAN can use dash architecture. LAN dash architecture का उपयोग कर सकता है। ठीक है, peer to peer, client and server, both one and two, neither one और टू। फटाक से आंसर करना। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया है। ठीक है, तो LAN क्या यूज कर सकता है? पीर टू पीर भी यूज कर सकता है और क्लाइंट एंड सर्वर का भी यूज कर सकता है। तो उसका सही आंसर क्या होगा? बोथ वन एंड टू। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है, which of the following items is not used in local area network. ठीक है, निम्नलिखित में से किस वस्तु का उपयोग लोकल एरिया नेटवर्क में नहीं किया जाता है? Interface card, cable, computer modem. फटाक से आंसर करना, बहुत ही इजी है।
इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया है। तो आप क्या कर सकते हो, कौन कौन सा यूज होता है, अगर आप LAN क्रिएट करते हो तो आपको नेटवर्क इंटरफेस कार्ड की जरूरत पड़ेगी, केबल की भी जरूरत पड़ेगी, ठीक है, और कंप्यूटर की जरूरत तो पड़ेगी ही पड़ेगी। किसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, तो मोडेम की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। मोडेम का यूज हम लोग इंटरनेट कनेक्टिविटी बनाने के लिए करते हैं, लेकिन लोकल एरिया नेटवर्क बनाने के लिए जरूरी नहीं है कि इसका उपयोग करें या ना करें, ठीक। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है which of the following refers to a small single site network, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक छोटे एकल साइट नेटवर्क को संदर्भित करता है? चार ऑप्शन है, PAN, डीएसएल, रैम, यूएसबी। बहुत ही इजी है, फटाक से आंसर करना, एलिमिनेशन से हो जाएगा। इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया है। तो क्या होता है, PAN होता है, पर्सनल एरिया नेटवर्क, ठीक है। क्या रेफर करता है, small single site network. Next बात कर ले। नेक्स्ट है, a dash is an agreement between the communication parties on how communication is to proceed. A dash संचार पक्षों के बीच एक समझौता है कि संचार कैसे आगे बढ़ना है, ठीक है। Path, SLA, bond, protocol, ठीक है। मैंने आपको बताया फटाक से आंसर करना कि क्या होना चाहिए कम्युनिकेशन के लिए पार्टी के बीच में। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही सही आंसर कर दिया हो। तो क्या होना चाहिए, एक प्रोटोकॉल होना चाहिए, ठीक। चलिए नेक्स्ट बात कर लें। तो आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा, आई होप आपको क्लास अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, कुछ नया लाने की कोशिश करूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।